बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 यानी कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है। अब ये प्रश्न बहुत ही ज़रूरी है, ध्यान से देखिएगा और इसका आंसर याद कर लीजिए। इसका आंसर है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है 150, जबकि 2021 में भारत की रैंक थी 142, यानी कि भारत के रैंक में यहाँ पर गिरावट दर्ज की गई है। अच्छा, ये जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक होता है इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है कौन? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, याद रखना। और रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की स्थापना हुई थी 1985 में, पेरिस में आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा और क्रिस्टोफी डेलियोर ये इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये भी याद रखना कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत के साथ साथ उसके पड़ोसी देशों की जो रैंकिंग है उसमें भी गिरावट हुई है। जैसे कि पाकिस्तान की बात करें तो कुल मिला के रैंकिंग है 157, श्रीलंका एक सौ छियालीसवें स्थान पर है, बांग्लादेश एक सौ बासठवें स्थान पर है और म्यांमार है एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर। कुल कितने देशों के आधार पर विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया गया है? तो 180 देशों के आधार पर। और टॉप थ्री जो कंट्रीज हैं उनके नाम भी याद रखो। पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे स्थान पर है डेनमार्क और तीसरे स्थान पर है स्वीडन, एनडीएस। ये टॉप थ्री कंट्रीज हैं, इनको याद रखना। प्रश्न दो ही बनेगा कि टॉप थ्री में कौन-कौन आते हैं, या फिर ये पूछेगा कि भारत की रैंक क्या है, या फिर ये पूछ सकता है कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है। ठीक है, बाकी कोई क्वेश्चन इससे नहीं बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस 2022 में कब मनाया गया? तो याद रखना कि अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस जो होता है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 4 मई को, और ये दिवस होता है ये दुनिया भर के जो फायर फाइटर्स हैं उनको समर्पित है, उनकी बहादुरी को। और आप जान ही रहे हैं कि जब कहीं पर आग लगती है तो कितने कठिन संघर्ष और साहस का परिचय देते हैं ऐसे जो दमकल कर्मी होते हैं, फायर फाइटर्स होते हैं। तो इन्हीं को सम्मान देने के लिए प्रतिवर्ष 4 मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस मनाया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय टॉप पर रहा? आपको याद होगा फ्रेंड्स कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स यानी कि खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल जो हैं ये 2020 में स्टार्ट हुए थे। 2020 में इसका फर्स्ट एडिशन था और 2021 का जो एडिशन था ये कोविड की वजह से अब जाके कर्नाटक में आयोजित किया गया है। तो इस लिस्ट में पहले स्थान पर आ गया है, यानी कि जो पदकों की तालिका की जो लिस्ट है उसमें पहले स्थान पर आ गया, आ गया है जैन यूनिवर्सिटी जो कि बेंगलुरु की है। इसने कुल मिला के 32 पदक जीते हैं, इसमें 20 स्वर्ण हैं, 7 रजत हैं और 5 कांस्य हैं।
लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, ये इसने जीते हैं कुल मिला के सत्रह स्वर्ण, पंद्रह रजत और उन्नीस कांस्य। पंजाब यूनिवर्सिटी ये तीसरे स्थान पर है, पंद्रह स्वर्ण, नौ रजत और चौबीस कांस्य के साथ। अच्छा, पंजाब यूनिवर्सिटी ही जो खेलो इंडिया का पहला संस्करण हुआ था, फर्स्ट एडिशन, उसमें ये जो यूनिवर्सिटी थी ये पहले स्थान पर थी, लेकिन इस बार ये तीसरे स्थान पर आई है। तो ये भी याद रखना। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो हैं ये कर्नाटक में आयोजित हुए दो हज़ार इक्कीस के, दो हज़ार बाईस में चलकर चौबीस अप्रैल से तीन मई दो हज़ार बाईस तक इसका आयोजन किया गया। और आपको फिर से याद दिला दूं कि पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स दो हज़ार बीस में Kalinga institute of industrial technology KIIT Odisha में आयोजित किया गया था और ये इस गेम का पहला संस्करण था जिसमें पंजाब विश्वविद्यालय ने मतलब सबसे अधिक जो पदक हैं उसको प्राप्त किया था। तो समझ गया आप, पंजाब विश्वविद्यालय पहले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पहले स्थान पर था और दूसरे में तीसरे स्थान पर है। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में पहले स्थान पर आ गई है जैन यूनिवर्सिटी बेंगलुरु, कुल बत्तीस पदक के साथ। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री मितान योजना किस राज्य सरकार ने स्टार्ट किया है? देखिए फ्रेंड्स, इस योजना के अंतर्गत जो बुजुर्ग हैं, दिव्यांग हैं, जो ज़्यादा चल फिर नहीं सकते हैं, उनको सौ प्रकार की सरकारी सुविधाएं जैसे कि खसरा, खतौनी और बाकी जो सुविधाएं होती हैं, राशन कार्ड वगैरह, इस ये सारी चीज़ें घर बैठे और बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएंगी। और याद रखना कि मुख्यमंत्री मितान योजना को छत्तीसगढ़ में शुरू किया गया है, जिसके मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके और मुख्य न्यायाधीश कौन है? ए के गोस्वामी हैं। तो छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ पर है? नया रायपुर है, जिसका नया नाम हो जाएगा अटल नगर। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस कहाँ पर आयोजित किया गया? देखिए फ्रेंड्स, एग्जाम में कई बार ये प्रश्न भी आता है कि कौन सा नॉर्डिक देश नहीं है, तो चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, फिर आपसे पूछा जाएगा कि कौन से देश हैं जो कि नॉर्डिक नहीं है। तो याद रख लीजिए आज कि कुल मिला के पांच ऐसे देश हैं जिन्हें नॉर्डिक कंट्रीज कहा जाता है और इनमें डेनमार्क शामिल है, आइसलैंड शामिल है, फिनलैंड शामिल है, स्वीडन और Norway. Denmark, Iceland, Finland, Sweden और नॉर्वे, इन पांच देशों को नॉर्डिक कंट्रीज कहा जाता है। तो ऑप्शन में अगर इन पांचों के अलावा कोई और नाम है तो वो नॉर्डिक नहीं है, ठीक है। या फिर हो सकता है कि तीन नॉन नॉर्डिक कंट्रीज हों और एक नॉर्डिक का नाम दे दिया जाए। तो मतलब मिला के इन पांचों देशों के नाम आपको रटने पड़ेंगे। कब तक आपको ये सब करना पड़ेगा? जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है तब तक आपको ऐसे फैक्ट रटने ही पड़ेंगे। और ये भी आपको बता दें कि भारत और नॉर्डिक देशों के बीच ये जो शिखर सम्मेलन हुआ दो हज़ार बाईस में, ये डेनमार्क में आयोजित किया गया, जो कि एक नॉर्डिक देश ही है, और ये इसका दूसरा संस्करण था जिसकी अध्यक्षता की है भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने।
और शिखर सम्मेलन में नॉर्डिक देशों से जलवायु परिवर्तन, नवीकरणीय ऊर्जा, नवाचार और प्रौद्योगिकी के क्षेत्रों में सहयोग की चर्चा की जाएगी। पहला भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन कब हुआ था? अप्रैल 2018 में हुआ था, स्टॉकहोम में। ठीक है, तो ये याद रखना और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल हल्के में मत लेना। फिर देखो अगला क्वेश्चन है कि पैंतीसवां स्पेनिश फुटबॉल लीगा ला, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं पैंतीसवां स्पेनिश फुटबॉल लीग ला लीगा 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ला लीगा 2022 का 2022 में पैंतीसवां संस्करण था, जिसको जीत लिया है रियल मैड्रिड फुटबॉल क्लब ने। उप विजेता बना है एस्पेनियोल। और ये भी याद रखना कि जो ला लीगा है यह स्पेन की सबसे उच्चतम फुटबॉल लीग है, ये भी आपको याद रखना है। फिर देखो अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? तो M E I T Y के जो नए सचिव बने हैं, सचिव की बात यहाँ पर हो रही है, सचिव बने हैं अलकेश कुमार शर्मा और ये स्थान लेंगे अजय प्रकाश साहनी का। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं, अश्विनी वैष्णव। और यही रेल मंत्री भी हैं हमारे, ये भी आपको याद होगा। अभी हाल ही में देखो मनाया गया विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस यानी कि वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे, तो ये मनाया गया कब? 5 मई को, जिसकी थीम है स्वास्थ्य देखभाल गुणवत्ता और जलवायु या संस्कृति। तो ये याद रखना। और मई माह में अब तक जो महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए उनके नाम मैं आपको बताता हूँ। 1 मई को मनाया गया था इंटरनेशनल लेबर डे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2 मई को मनाया गया एक मछली को समर्पित दिवस टूना डे। 3 मई को मनाया गया प्रेस फ्रीडम डे। 4 मई को मनाया गया कोल माइनर्स डे और 8 मई को मनाया जाएगा रेड क्रॉस डे। बाकी के डेज आने वाले दिनों में हम रिवाइज करते रहेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, RGI registrar general of India की 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में भारत के किस राज्य या केंद्र शासित राज्य ने सबसे ज़्यादा लिंगानुपात दर्ज किया है? तो फ्रेंड्स इस समय भारत में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जो राज्य है वो एक यूनियन टेरिटरी है लद्दाख, और यहाँ पर लिंगानुपात है 1104, बहुत ही अच्छी बात है। सबसे कम लिंगानुपात देखा गया मणिपुर में मात्र 880, दादरा नगर हवेली मात्र 898, गुजरात और हरियाणा 909। तो लद्दाख को बधाई और बाकी के राज्यों को एक बार फिर से अपने होमवर्क करने की ज़रूरत है। हाल ही में ट्रेनों में तस्करी को रोकने के लिए RPFS railway protection force special के द्वारा चलाया गया ऑपरेशन सतर्क कितने दिनों का विशेष अभियान है? पहले तो ये याद रखो कि ऑपरेशन सतर्क नाम है जो कि ट्रेनों में जो स्मगलिंग होती है, तस्करी होती है, उसको रोकने के लिए आरपीएफ के द्वारा चलाया गया है और ये 25 दिन चलेगा, ये भी याद रखना। और आरपीएफएस के जो महानिदेशक हैं, देखो पहले इसका नाम आरपीएफ ही था, फिर बाद में इसमें एस जोड़ा गया, तो अब इसका नाम हो गया है आरपीएफएस, जिसके महानिदेशक हैं संजय चंदर। संजय चंदर, आपके घर में आसपास कोई अगर हो संजय नाम का तो याद रख लो कि वो आरपीएफएस के महानिदेशक हैं। इस प्रकार से देखो एक छोटी छोटी स्टोरीज बना के अपने मन में रखोगे तो सारे फैक्ट आपको याद रहेंगे। रेल मंत्री मैंने आपको बताया था कि अश्विनी वैष्णव हैं, जो कि हमारे सूचना और इलेक्ट्रॉनिक मंत्री भी हैं, ठीक है। अब आज का सेशन पे समाप्त करते हैं। सेशन को स्टार्ट रखने का पूरा प्रयास मैंने किया है। अगर ये सेशन आपको पसंद आया है तब लाइक करके हमें आप बताइएगा कि ये जो हमारा प्रयास है वो आपको कितना अच्छा लगा। और आपके लिए भी एक होमवर्क का प्रश्न होगा और ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है, एग्जाम में कई बार पूछा भी जाता है। तो बताइए कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसको आप एफ ए ओ कहते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो बहुत ही सरल सा प्रश्न है और इसका उत्तर मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर देंगे। सेशन फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और इस प्रश्न का उत्तर कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर कर दीजिए। और देखिए, अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी Telegram channel study with Gyan Prakash पर। तो आज के सेशन में बस इतना ही। आप सभी का सहयोग अपेक्षित है। Thank you so much. सभी को गॉड ब्लेस यू ऑल.